स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चेहरे की स्किन से जुड़ी हुई समस्याओं को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाने वाली क्रीम के बारे में जानेंगे। यह क्रीम तीन अलग अलग दवाओं का कॉम्पोजिशन है। वह दवाइयां हैं hydroquinone, tretinoin तथा mometasone furoate. इसी कॉम्बिनेशन की क्रीम की पूरी डिटेल हम इस वीडियो में जानेंगे, जैसे ये सभी जो दवाइयां हैं वह क्या है, किस तरह से कार्य करती है, इसे हम क्या नाम से खरीद सकते हैं, किस तरह से किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, इसको प्रयोग लेने का सही तरीका क्या है और इसके साइड इफेक्ट क्या है, ये सभी बातें इस वीडियो में आपको बताऊंगा, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखें। साथ ही दोस्तों मेरा एक निवेदन है आपसे, आप में से 60% लोग मेरा वीडियो रेगुलर देखते हैं, वीडियो को लाइक भी करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑल नोटिफिकेशन पे भी दबाएं। मैं हूं आपको होस्ट Mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। इस क्रीम में hydroquinone एक स्किन लाइटनिंग एजेंट है। यह हमारी स्किन के जो पिगमेंटेशन है, मेलानिन है, जो कि हमारी स्किन को डार्क करने के लिए, रंग गहरा करने के लिए जिम्मेदार है, इसको कम कर देता है, जिससे कि स्किन का कलर लाइट हो जाता है। साथ ही जो मोमेटासोन है, यह एक प्रकार का स्टेरॉइड है जो हमारी स्किन में एक केमिकल मैसेंजर है, जो प्रोस्टाग्लैंडिन है। यह हमारी स्किन में सूजन, ईचिंग तथा रेडनेस के लिए जिम्मेदार है, इसको कम करता है। साथ ही जो ट्रेटिनोइन है, यह विटामिन ए का ही एक रूप है जो हमारी स्किन को रीन्यू करता है, नया करता है। साथ ही जो डेड सेल्स है, स्किन की मरी हुई कोशिकाएं हैं, उनको हटाने का काम करता है। और इस तरह से तीनों दवाइयाँ मिलकर स्किन के जो कलर है, उस पर जो बीमारियां हैं, उनको ठीक करने का कार्य करती हैं। यहाँ पे अगर इनकी स्ट्रेंथ की बात की जाए तो इस क्रीम में hydroquinone दो, दो प्रतिशत वेट बाई वेट की स्ट्रेंथ में, mometasone zero point एक परसेंट वेट बाई वेट की स्ट्रेंथ में तथा tretinoin zero point zero दो पाँच परसेंट वेट बाई वेट की स्ट्रेंथ में मिलाई जाती है। और जैसा आप सभी को पता है, इस दवा को मेडिकल स्टोर पर खरीदने के लिए हमें कुछ brand name की आवश्यकता होगी। तो brand name को अगर हम यहाँ पे जानें तो कुछ पॉपुलर brand name जैसे कि skinlite cream, no scar cream, H H lite cream, Lomela cream तथा मेला बेस्ट क्रीम, यह इसकी कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली अवेलेबल मिल जाएगी और इसमें से किसी एक को आपने ज़रूर से प्रयोग किया होगा। यदि इस ब्रांड के अलावा कोई दूसरी ब्रांड भी आपको अवेलेबल हो, उनका कॉम्पोजिशन यही हो, तो उसको भी आप खरीद सकते हैं, क्योंकि दवा की जो ब्रांड होती है एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग अलग-अलग होती है। अब यहाँ पे इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन स्थिति में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि यह दवा एक स्किन लाइटनिंग एजेंट, एक स्टेरॉइड तथा विटामिन ए का कॉम्पोजिशन है, तो इसका प्रयोग मुख्य रूप से स्किन पर हाइपर पिगमेंटेशन को कम करने के लिए लिया जाता है। बीमारियां जैसे यदि किसी व्यक्ति को, महिला हो या पुरुष, मेलेस्मा नाम की बीमारी हो गई हो। मेलेस्मा एक प्रकार की बीमारी है जिसमें व्यक्ति के चेहरे पर डार्क पैचेस हो जाते हैं, ये डार्क सर्किल भी हो सकते हैं, गोल चकते भी हो सकते हैं, ये गहरे रंग के या ग्रे कलर के हो सकते हैं। यह होने के ज़्यादातर कारण होते हैं जो सनलाइट में ज़्यादा समय तक काम करते हैं और महिलाओं में प्रेगनेंसी के दौरान जो हार्मोनल चेंजेस होते हैं उस कारण से भी हो सकते हैं। तो इस मेलेस्मा की बीमारी को स्किन पर जो पैचेस हो जाते हैं, स्पॉट्स हो जाते हैं, चकते हो जाते हैं, उनको ठीक करने के लिए इस क्रीम का प्रयोग लिया जाता है। साथ ही इस क्रीम का प्रयोग उस समय भी लिया जाता है किसी व्यक्ति को एक्ने हो गए हो तो एक्ने को ठीक करने के साथ साथ जो क्लिंडामाइसिन क्रीम दी जाती है उसके साथ में सपोर्टिव मेडिसिन ये दी जाती है। जब एक्ने ठीक हो जाए तो एक्ने बाद में निशान साथ में नहीं छोड़े तो तब भी इसका प्रयोग लिया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को एक्ने रिसेंटली ठीक हुए हों और एक्ने के डार्क स्पॉट छोटे छोटे रह गए हों, निशान रह गए हों, तो उन डार्क स्पॉट को ठीक करने के लिए भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और कोई व्यक्ति है, चाहे महिला हो या पुरुष, वो अपने चेहरे की स्किन का कलर लाइट करना चाहते हैं तो उस स्किन को कलर को लाइट करने के लिए भी इसका प्रयोग लिया जा सकता है। ओवरऑल अगर बात की जाए तो चेहरे पर किसी भी प्रकार का हाइपर पिगमेंटेशन हो, रंग गहरा हो, तो उसको कम करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। अगर यहाँ पे जाने इसको किस प्रकार से प्रयोग करना है तो इसको प्रयोग करने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है जो अदर क्रीम से। इस क्रीम को प्रयोग करने के लिए आपको अपने चेहरे को पहले साफ पानी से धो के अच्छी तरह से सुखा लेना है। फिर अपने चेहरे पर इसकी एक पतली सी लेयर लगाकर अच्छी तरह से यूनिफॉर्म एप्लीकेशन करना है। लेकिन उस समय ध्यान रखें, इस क्रीम का प्रयोग करते समय ये आंख में नहीं जाए, ना ही इसको होठों पे लगाना है। यदि गलती से लग गई है तो ठंडे पानी से इसको धो के साफ कर सकते हैं। इस क्रीम का प्रयोग सामान्यतः दिन में एक बार सुबह सुबह लेने की सलाह दी जाती है, लेकिन किसी व्यक्ति को अच्छा रिजल्ट जल्दी चाहिए, ज़्यादा प्रॉब्लम उसको है, तो उसे दिन में दो बार लगाने की सलाह भी दी जाती है। लेकिन ये क्रीम लगाते समय आपको एक बात ध्यान रखनी है, इस क्रीम को लगाने के बाद आपको सनलाइट को अवॉइड करना है, धूप में जाने से बचना है, जिससे कि आपको बेहतरीन रिजल्ट मिल सके। साथ ही जब ये क्रीम लगाते हैं आपको नो डाउट बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि इस क्रीम का रिजल्ट मिलने के बाद में आप उसको धीरे धीरे लंबे समय तक प्रयोग करने लगे। इस क्रीम का प्रयोग मैक्सिमम आपको थर्टी डेज के लिए ही करना है। उससे ज़्यादा अगर इसका प्रयोग करते हैं तो आपको काफ़ी बड़ी बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि इसमें स्टेरॉइड है। जब इसको लंबे समय तक प्रयोग करते हैं तो आपके चेहरे पे बाल उग सकते हैं, स्किन लटक सकती है, पफी स्किन हो सकती है, स्वेलिंग वहाँ पे हो सकती है। यह समस्या लंबे समय तक रहेगी, आसानी से जाएगी भी नहीं। तो इसका प्रयोग लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए ले, जिससे कि आपको फायदा मिले, किसी प्रकार का नुकसान नहीं हो। साथ ही इस क्रीम का प्रयोग 12 साल से छोटे बच्चे के लिए नहीं करना चाहिए। और इस क्रीम का प्रयोग जब आप करना बंद कर देते हैं और रेगुलर सनलाइट में निकलने लग जाते हैं तो इस क्रीम का जो असर है वो वापस से कम हो जाता है, आपकी स्किन लाइट डार्क हो सकती है। इस कारण से कम से कम सनलाइट में निकलें जब तक कि आपको अपनी स्किन का कलर फेयर रखना है। और अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस क्रीम के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं। तो अगर इसके साइड इफेक्ट की बात करें तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें जहाँ पे आपने इस क्रीम को अप्लाई किया है, जैसे चेहरे पे अप्लाई किया वहाँ पे इरिटेशन हो सकता है, खुजली हो सकती है, जलन हो सकती है, सूजन आना, रेडनेस आना, ये कुछ समस्याएं हो सकती है। इसी कारण से इस क्रीम को लगाने से, चेहरे पे लगाने से पहले आपको अपनी हथेली के ऊपर जो पीछे हाथ है यहाँ पे लगाकर टेस्ट करना चाहिए, किसी प्रकार की समस्या तो नहीं। अगर 24 घंटे तक आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं लगे तो आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको किसी प्रकार का साइड इफेक्ट लगे तो आप इस क्रीम का प्रयोग नहीं करें। साथ ही चेहरे पे लगाने के बाद आपको साइड इफेक्ट लगे तो चेहरे को ठंडे पानी से धो लें और फ्यूचर में इसका प्रयोग नहीं करें। तो दोस्तों ये पूरी जानकारी थी इस क्रीम के बारे में, जिसका प्रयोग मुख्य रूप से हाइपर पिगमेंटेशन तथा मेलेस्मा को ठीक करने के लिए लिया जाता है। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और की भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर जोर से सब्सक्राइब कर दें और जो पास में बेल आइकन इसे जोर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त Mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.